Hello students, welcome to Topic Touch. इस वीडियो में हम एक Article पढ़ेंगे। Article का नाम है Health is Wealth. तो ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, Class 12th के लिए है। और Article आपको मालूम है 10 मार्क्स का आता है। और Health is Wealth ये Article है, एग्ज़ाम में पूछा जा चुका है। और इस तरीके के जो Article होते हैं ये आपको ज़रूर प्रिपेयर कर लेने चाहिए, ये अक्सर रिपीट होते रहते हैं। देखिए, हेल्थ हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए इस टाइप के जो Article हैं वो अक्सर रिपीट होते हैं। और ये जो Article है मैंने लिखा है, इसमें काफ़ी सिंपल सेंटेंस लिए हैं मैंने, सरल वाक्य लिए हैं, जिससे कि आप आसानी से याद कर पाएंगे। तो देखिए क्वेश्चन क्या आता है, write an article on the topic health is wealth in 100 to 150 words. इतने वर्ड्स में ये लिखना पड़ेगा आपको। तो हम देखते हैं, health is considered the greatest wealth, यानी कि जो हेल्थ है, स्वास्थ्य है, उसको कंसीडर्ड मतलब माना जाता है, द ग्रेटेस्ट वेल्थ सबसे बड़ा धन। तो स्वास्थ्य को सबसे बड़ा धन माना जाता है। It is better to be healthy poor, यानी कि इट इज़ बेटर ज़्यादा अच्छा होगा, टू बी होना, हेल्दी पुअर यानी कि स्वस्थ गरीब होना ज़्यादा अच्छा होगा, देन सिक रिच बीमार अमीर। बीमार अमीर से ज़्यादा अच्छा क्या होगा, स्वस्थ गरीब। चाहे गरीब रह लो लेकिन स्वस्थ होना चाहिए। इसके बाद आगे है, a sick person can not enjoy money and comforts. A sick person एक बीमार व्यक्ति, कैन नॉट इंजॉय यानी कि आनंद नहीं ले सकता है, मनी पैसे का, धन का, एंड कंफर्ट्स मतलब होता है सुख सुविधाएं, आराम की वस्तुएं, उनका आनंद नहीं ले सकता है। He start feeling burden by his life. He start feeling मतलब वो फील करने लगता है, उसने उसे लगना लगने लगता है, बर्डनड बाय हिज लाइफ यानी कि अपना जीवन बोझ, उसे अपना जीवन बोझ लगने लगता है। बर्डन मतलब होता है भार होना, बोझ होना। अ हेल्दी पर्सन एक स्वस्थ व्यक्ति, लिव्स हैप्पीली यानी कि खुशी से रहता है, एक स्वस्थ व्यक्ति खुशी से रहता है। There is enthusiasm and happiness in his mind and brain. There is enthusiasm, enthusiasm means जोश या उत्साह, उसमें जोश और जोश या उत्साह है और हैप्पीनेस यानी कि खुशी होती है, in his mind and brain उसके मन मस्तिष्क में, उसके मन मस्तिष्क में जोश और खुशी होती है।
आगे है whatever he works work he does, यानी कि जो कुछ भी काम वो करता है, ही डज it, वो इसे करता है विद फुल इंथुजियाज्म, यानी कि पूरे जोश से, वैसे पूरे जोश से करता है। दैट इज़ वाई, इसीलिए ही, इट इज़ सैड दैट, ये कहा जाता है कि Health is Wealth, स्वास्थ्य ही धन है। इट इज़ मैंस रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि ये मनुष्य की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, यानी कि उत्तरदायित्व है, to strive for good health, यानी कि अच्छी हेल्थ के लिए कोशिश करना मनुष्य की क्या है, रिस्पॉन्सिबिलिटी। फॉर दिस, इसके लिए एक्सरसाइज, योगा, व्यायाम, योगा, ठीक है ना, हेल्दी डेली रूटीन, यानी कि स्वस्थ दिनचर्या आर नेसेसरी, ये चीज़ें ज़रूरी हैं। नेसेसरी मीन्स ज़रूरी। A person should also take proper care of his eating habits, एक व्यक्ति को should also take, uh, take proper care, उचित देखभाल करनी चाहिए, ऑफ हिज ईटिंग हैबिट्स, अपने खाने की आदतों का उचित ध्यान रखना चाहिए। पॉजिटिव थिंकिंग यानी कि सकारात्मक सोच should be kept in the mind, मन में रखना चाहिए, मन में सकारात्मक सोच रखनी चाहिए, positive thinking. One should take advantage of God given gifts by staying healthy. One मानी कोई एक व्यक्ति, शुड मीन्स चाहिए, टेक एडवांटेज मीन्स होता है लाभ लेना, ऑफ गॉड गिवन मतलब भगवान द्वारा दिया, दिया गया गिफ्ट उपहार, बाय स्टेइंग हेल्दी स्वस्थ रहकर, स्वस्थ रहकर किसी व्यक्ति को भगवान द्वारा जो उपहार दिया गया है, जो हमें एक मनुष्य जीवन दिया गया है, इसका लाभ लेना चाहिए। Wealth in the form of health, यानी कि in the form of means होता है के रूप में, हेल्थ यानी कि स्वास्थ्य, स्वास्थ्य के रूप में जो धन है, should be protected at all cost, should be protected, उसको प्रोटेक्ट किया जाना चाहिए, बचाना चाहिए, एट ऑल कॉस्ट मतलब किसी भी कीमत पर। यहाँ पर होना चाहिए एट एनी कॉस्ट, ऑल की जगह एनी, एट एनी कॉस्ट होता है मतलब किसी भी कीमत पर। आगे है it has also been said, यानी कि ये भी कहा गया है कि Health is a thousand blessing, यानी कि जो स्वास्थ्य है, ये कहावत है ना, तंदुरुस्ती हजार नियामत, यानी कि जो तंदुरुस्ती स्वास्थ्य होता है वो हजारों ब्लेसिंग्स यानी कि वरदान के बराबर होती है जो तंदुरुस्ती है। Good health is the basis of all the happiness of life, यानी कि अच्छी जो हेल्थ है, स्वास्थ्य है, वो इज मीन्स है बेसिस आधार है, ऑफ ऑल द हैप्पीनेस सभी खुशियों का, ऑफ लाइफ जीवन के। तो अच्छा स्वास्थ्य जीवन की सभी खुशियों का आधार है।
तो इस चैनल पर आपको और भी Article मिल जाएंगे जो कि Class 12th में पेपर में पूछे जा चुके हैं और पेपर के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी हैं, तो उन सभी को आप प्रिपेयर कर लीजिए। इसकी अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है। ये वीडियो अगर आपको पसंद आता है लाइक कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।